दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके प्रिये चैनल मनी मंत्रा में दोस्तों आज रिजर पैंक आफ इंडिया ने अपने मोनेटरी पॉलिसी का एनॉंस्मेंट किया इसकी एक बुक के बातें ये हैं कि उन्होंने रेपो रेट 0.25% बढ़ाया है 0.25% रेपो रेट बढ़ाने से जो अर्लियर 6.25% रेपो रेट था अब ये 6.50% रेपो रेट हो जाएगा आपको मैं यहां बताना चाहता हूँ कि रेपो रेट वो रेट होता है जिसपर बैंक's, साउर्ट टर्म लेंडिंग, बारोंइंग, रिजर बैंक ऑफ इंडिया से करती है और उसपर जो रेट इन आफ इंटरेस्ट पे करती है उन्हें हम रेपो रेट करते हैं repo rate बढ़ाने से impact यह होता है कि आपका EMI पढ़ जाएगा आपके auto loan आपके home loan पर rate of interest बढ़ेगा यह वावाई बैंकों के पास financial crunch होता है और financial crunch होने के मारे bank अपना rate of interest बढ़ाती है और आपका rate of interest bank बढ़ाती है तो naturally आपके auto loan home loan का EMI बढ़ता है तो दोस्तों आप तैयारी के साथ अपने EMI को इस तरह manage करें कि आप आसानी से pay कर सकें और आप unnecessary button से बस सकें Thank you friends, keep watching my channel video Money Mantra and subscribe my channel Thank you friends, Thank you